तो आज की हमारी रेसिपी है फ्रेंड्स मूंग दाल हलवा। ये इंस्टेंट हलवा बनेगा फ्रेंड्स हमारा। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, थोड़ी सी मगज़, एक कटोरी चीनी और एक कटोरी यहाँ पर मैंने मूंग दाल ली है। सबसे पहले हमें मूंग दाल को अच्छे से वॉश करना है। जितना भी दाल में स्टार्च है हमें अच्छे से जो है धो लेना है उसे। पूरी तरह जब स्टार्च निकल जाए और पानी ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक हमें इसे जो है वॉश करना है। फिर हमें एक कॉटन कपड़े पे इसे इस तरह स्प्रेड कर देना है ताकि अच्छे से जो है इसका मॉइस्चर रिमूव हो जाए। फिर भी जो है फ्रेंड्स हमारी दाल में मॉइस्चर रह जाता है, इसके लिए हम इसे थोड़ा सा जो है ड्राई रोस्ट कर लेंगे। एक कढ़ाई में इसे पाँच से सात मिनट के लिए जो है हमें इसे भुनना है। इससे जो है फ्रेंड्स हमारी दाल पूरी तरह फर्म हो जाएगी, खड़ी खड़ी हो जाएगी, पूरी तरह जो है मॉइस्चर निकल चुका है फ्रेंड्स दाल का। अब हम इसे पीस लेंगे। इसके लिए मैं एक जार में जो है इसे निकाल लूँगी और धीरे धीरे करके हमें इसे रोक रोक के पीसना है, जिससे जो है हमारी दाल दरदरी रहेगी। बिल्कुल जो है हमें इसका पाउडर नहीं बनाना है। अब मैंने यहाँ पर 400 ग्राम दूध लिया है। इसमें मैंने जो है केसर डिप करके रख दिया था थोड़ी देर, ताकि हमारे हलवे का आए। अब हम एक कढ़ाई में जो है पाँच से छः बड़े चम्मच जो है घी के ऐड करेंगे। फ्रेंड्स मूंग दाल के हलवे में जो है घी ज़्यादा होगा तभी जो है हमारा हलवा जो है वो टेस्टी लगेगा और अच्छी तरह भुनेगा। सबसे पहले हम इसमें जो है ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लेंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर जो है आपको इसे भुनना है। तेज़ गैस पर करेंगे तो ये जल जाएंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको इसे एक से दो मिनट के लिए भुन लेना है। जब ये अच्छी तरह भुन जाए तब आपको इसे जो है निकाल लेना है। अब हम इसी घी को जो है यूज़ करेंगे अपना हलवा बनाने में। सबसे जो इम्पोर्टेंट सीक्रेट है फ्रेंड्स इस रेसिपी का वो ये है कि इसमें आपको एक से दो चम्मच जो है सूजी ऐड करनी है और इसे एक मिनट के लिए भुनना है। इससे जो है फ्रेंड्स हमारे मूंग दाल का हलवा जो है वो ज़्यादा चिपकेगा नहीं। पूरा प्रोसेस जो है फ्रेंड्स इस हलवे का हमें बिल्कुल कम गैस पर करना है, बिल्कुल लो फ्लेम पर। अब हमने इसमें दाल ऐड कर दी है, इसे अच्छी तरह हमें भून लेना है। आप देख सकते हैं इसमें कितने बबल्स उठ रहे हैं। इसका मतलब ये है फ्रेंड्स हमारी दाल में से जो है मॉइस्चर वो रिमूव हो रहा है।
इसको लगातार आपको चलाना है, बिल्कुल भी रोकना नहीं है। धीरे धीरे जो है फ्रेंड्स दाल का कलर चेंज होने लग जाएगा और इस तरह जो है घी सेपरेट होने लग जाएगा फ्रेंड्स। बिल्कुल जो है हमारी दाल का कलर जो है फ्रेंड्स चेंज हो जाएगा। लगातार आपको इसे चलाते रहना है और इसे भूनते रहना है। जब हमारा जो घी है वो सेपरेट होने लग जाए तब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पर ही रखना है आपको इसे और दूध ऐड कर देना है। हमने इसमें दूध ऐड कर दिया है। अब फ्रेंड्स हमें इसे 15 से 20 मिनट के लिए लगातार चलाते रहना है, बिल्कुल भी हाथ को नहीं रोकना है। अगर आप हाथ रोक देंगे तो हमारी जो दाल है ये पूरी तरह कढ़ाई से चिपक जाएगी और हलवा ख़राब हो जाएगा। लगातार आपको इसे चलाते रहना है और धीरे धीरे बीच में आप में आपको इसमें घी ऐड करते जाना है। अभी आप इसका कलर देख रहे हैं कि वाइट है, बट ये धीरे धीरे जो है इसका कलर चेंज होता जाएगा और हमारा हलवा जो है वो रिड्यूस होता जाएगा। अब हम इसके साइड्स पर जो है घी अप्लाई कर देंगे ताकि भुनते वक्त जो है मलाई चिपक जाती है साइड से, वो ना चिपके और हमारा हलवा भी जो है कढ़ाई से ना चिपके। आपको इसमें जो है फ्रेंड्स थोड़ा सा जो है टाइम लगेगा, बट जो बाद में रिज़ल्ट आएगा वो बहुत अच्छा आएगा फ्रेंड्स। हमारा हलवा बहुत टेस्टी बनेगा। इसी स्टेज पर जो है फ्रेंड्स आपको चीनी ऐड करनी है। ये क्लिप जो है मुझसे डिलीट हो गई है, उसके लिए सॉरी। अब आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है हलवा रिड्यूस हो गया है। अब हम इसमें और घी ऐड करेंगे, दो से तीन बड़े चम्मच, और साइड पर भी जो है घी अप्लाई कर देंगे। जब ये स्टेज आ जाए फ्रेंड्स तब आपको जो है लगातार इसको जो है अच्छी तरह चलाना है। इस स्टेज पर जो है हमारा हलवा चिपकना शुरू हो जाता है। बार बार आपको इसमें घी ऐड करना है। चार से पाँच बार जो है आपको घी ऐड करना है, इतना भी ज़्यादा नहीं डालना है आपको। अब इस स्टेज पर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर देंगे और इसे चलाते जाएंगे। अब आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स घी पूरी तरह रिड्यूस हो चुका है, पूरी तरह जो है हमारा हलवा रिड्यूस हो गया है, घी भी सेपरेट हो चुका है, कलर भी चेंज हो गया है। तो हमारा हलवा जो है बनकर रेडी हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching.